उत्तर प्रदेश में बदमाश अभी भी ये नहीं समझ पाए है कि यूपी में जब से बाबा की सत्ता आई है तब इसे पुलिस की सक्ती में भी बदलाब आया है बदलाब ही नहीं बलकि पुलिस के काम करने का तरीका भी बिलकुल बदल चुका है और यूपी पुलिस ने ग्रेटर नॉड़ा की पुलिस ने किड्नैपिंग का खुलासा करते हुए 11 साल के बच्चे को बरामत कर लिया। जानकारी के मुताबिक ग्रेटर नोयडा के इकोटेक इलाके से 11 साल के बच्चे का अपरहण हो गया और अपरहण करताओं ने बच्चे के पिता से 30 लाग रुपे की डिमांड भी कर डाली जिसकी सुचना बच्चे के पिताने तुरंत पुलिस को देन बस फिर क्या था नोयडा और ग्रेटर नोयडा पुलिस एक्शन में आ गई और टीमों का गठन कर आरुपियों की तलाश शुरू कर दी इसे बिच पुलिस ने मुखबीर की सूचना पर एकोटेक इलाके में आरूपीयों को घेर लिया इसके बाद दोनों तरफ से फारिंग होनी शुरू हो गई और पुलिस ने दो अपरहन करताओ विशाल और रिशप का एनकाउंटर कर दिया और बच्चे को इनके कबजे से छुडा लिया हाला कि इस दोरान इनके तो साथ ही फरार हो गए जिनकी पुलिस तलाश कर रही है कुछ अज्याद बदमाश एक बच्चे को ले करके ठाना इकोटेक छेत्र में आ रहे हैं और फिरोती की रकम के लिए वो आ सकते हैं और वादी से डिमांड कर सकते हैं उसी क्रब में पुलिस द्वारा चेकिंग लगाई गई तड़के सवेरे लगबग साड़े पाच शे बजे के आसपास विशाल मौरिया और रिशब है ये जनपत बदाईउं के रहने वाले हैं और जो अन अपरादी हैं वो मौके से फरार हैं इनके नाम विशाल पाल और श यूपी पुलिस ना सिर्फ दस घंटे के अंदर केस को सुल्जा देगी बलकि बदमाशों को एनकाउंटर भी करतेगी वीके निउस उत्रप्रदेश उत्राखंड